हाँ जी, क्या हाल है सबके। मैं सुमित कुमार एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल पे। And here we continue the अपनी Monthly Current Affairs series November करा रहे हैं। ऑलरेडी अक्टूबर का हम करा चुके हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप देख सकते हैं। इसके साथ साथ मैं थोड़ा सा सॉरी बोलना चाहूंगा कि तो डिले हो रहा है, लेकिन इस बात का भरोसा रखो आपके एग्जामिनेशन से पहले मैं आपका पूरा करंट अफेयर करा दूंगा, इंक्लूडिंग एमसीक्यू, उसकी टेंशन मत लो। एक्चुअली थोड़ा सा बर्डन ज़्यादा है, चीज़ें मैंने बहुत ज़्यादा कमिट कर दी हैं, तो इस वजह से उसको एग्जीक्यूट करने में दिक्कत हो रही है, ठीक है। तो लेकिन करूंगा मैं, सारी चीज़ें हो जाएंगी, आपका Monthly Current Affairs टाइम से पूरा हो जाएगा, उसकी टेंशन आप मत लो। तो बस इसी तरह से आप जुड़े रहो। जिसने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा सब्सक्राइब कर दो, शेयर नहीं करा शेयर कर दो। And here we start our monthly current affairs of November. पहले ये करेंगे, उसके बाद अच्छा एक बात कोई बच्चा पूछे कि सर सिर्फ और सिर्फ Monthly Current Affairs करके हो जाएगा क्या, तो मैं दो चीजें बोलूंगा बच्चे। एक आपको करनी है Monthly Current Affairs और एक आपको करने हैं एमसीक्यूज। मैं एमसीक्यूज लेकर आऊंगा बहुत ही जल्द, पूरे के पूरे पांच छह महीने के एमसीक्यूज लेकर आऊंगा, बड़ी बड़ी मैराथन लेकर आऊंगा, बेहतरीन तरीके से गजब तरीके से उन चीजों की हम तैयारी करेंगे, उसकी टेंशन मत लेना। ये दो चीजें कर लोगे तो आपका मामला एकदम ओपी लेवल हो जाएगा, ठीक है। तो चलो लेट्स स्टार्ट इट. तरीका वही रहेगा, मैं चीजों को इतनी इंटरेस्टिंग तरीके से बनाई है मैंने, इस पीपीटी इतनी इंटरेस्टिंग है, आपको कुछ कहीं नोट नहीं करना है, बस सीधा सीधा जो पीडीएफ मिलेगी आपको टेलीग्राम पे दूंगा मैं, इस पीडीएफ को आप लोग को डाउनलोड करना है और गो थ्रू करना है, दैट्स इट. कुछ भी लिखना नहीं है करंट अफेयर में किसी को भी, बी स्मार्ट, कुछ नहीं लिखना आपको, राइट। चलो जी, ADB has approved 250 million loan, इतना पैसा बांटते रहते हैं <laughs> ठीक है। तो, तो आपको पता है कि इसमें से दो चीजें निकालता हूं मैं, एक स्टैटिक पोर्शन एक करंट करंट अफेयर्स वाला। तो एक तो क्वेश्चन ये आ जाता है कि कौन से बैंक ने, कौन से ऑर्गेनाइजेशन ने भाई साहब बोला है कि they will invest in India's industrial corridor development. तो जी एडीबी ने बोला है, यानी एशियन डेवलपमेंट बैंक ने बोला है, ये करंट अफेयर होगा। वैल्यू बहुत ही रेयर पूछता है, नहीं पूछता है, ठीक है। तो ये तो होगा जी करंट अफेयर। इसका स्टैटिक पोर्शन आपको पता है कि हम तो एडीबी के बारे में बातचीत कर लेंगे। एडीबी की फॉर्मेशन कब हुई थी? 66 में हुई थी भाई, ठीक है। काम क्या है? एशियन डेवलपमेंट बैंक। देखो डेवलपमेंट एशिया की होगी, ध्यान रखो इस बात को, डेवलपमेंट एशिया की होगी, लेकिन मेंबर कोई भी हो सकता है, ठीक है, कोई कोई भी कंट्री मेंबर हो सकता है इसका, ठीक है। आज के टाइम पे 68 कंट्रीज मेंबर है, हेडक्वार्टर फिलीपींस में बच्चे, very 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 important. ADB के बारे में और बात कर लो, ठीक है। फिलीपींस में हेडक्वार्टर इकतीस मेंबर से स्टार्ट करा था, 68 मेंबर्स पे है। जापान यूनाइटेड स्टेट्स का सबसे ज्यादा शेयर है। अब बोलोगे सर यूएस से कहां से आ गया, एशिया की बात हो रही है, मैंने बताया ना मेंबर कोई भी हो सकता है, इन्वेस्ट तो कोई भी कर सकता है, फ्री में थोड़ी ना पैसा दे रहे हैं, सब ले रहे हैं ना भाई, इंटरेस्ट तो ले रहे हैं ना, तो ये भी कमा लेंगे, ठीक है। तो जापान एंड यूएसए का है बच्चे, उसके बाद चाइना का शेयर होल्डिंग है, ठीक है, उसके बाद इंडिया की है। तो चौथे नंबर पे इंडिया की इसकी शेयर होल्डिंग है, ये भी पेपर में प्रश्न आ सकता है। अब सेकंड आता है कि ये नेशनल कॉरिडोर डेवलपमेंट प्रोग्राम क्या है। देखो ये इंडस्ट्रियल कॉरिडोर डेवलप करे जा रहे हैं बच्चे, इसके तहत कि अब देखो अलग अलग टाइप के कॉरिडोर इंडिया ने डेवलप करे हैं, इंडस्ट्रीज अलग अलग टाइप की इंडस्ट्रीज के कॉरिडोर डेवलप कर दिए भाई।
अब उसमें सब कुछ हो सकता है। जैसे देखो Delhi Mumbai industrial corridor, Chennai Bangalore industrial corridor, Amritsar Kolkata industrial corridor, मतलब कि मतलब इन ये जो रूट्स हैं, देखो मैंने शायद मैप भी डाला, हाँ देखो ये रहा, ठीक है, कि भाई इन रूट्स पे सिमिलर सिमिलर टाइप की चीजें ताकि हर तरीके से कम्युनिकेशन इजी हो जाए, तो इस टाइप की चीजें डेवलप करी गई है। तो ये जो कॉरिडोर है बच्चे, ये डेवलप करे जा चुके हैं अभी तक, ठीक है, चार अलग अलग फेजेस में ग्यारह इंडस्ट्रियल कॉरिडोर को पूर, मतलब पूरा कर कर रहे हैं, काम चल रहा है इन सब चीज़ों का। तो एक बार इनको गो थ्रू कर देना, बाई चांस पेपर में आ जाए तो यहाँ से भी चीज़ें पूछी जा सकती है। सिग्निफिकेंस क्या है भाई, ऑब्वियसली जॉब क्रिएट हो रही है, मल्टी मल्टी आ, क्या नाम है, मल्टी छोड़ो, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम इंप्रूव हो रहा है, इकोनॉमिक कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ रही है, सब कुछ बहुत ही इस टाइप की चीज़ें हो रही है। जो इंडिया के मिशन है, digital India mission, skill India mission, उन सब यहाँ कहाँ से चीज़ें आ रही है, यहीं से सब चीज़ें निकल कर आ रही है, ठीक है। चलो जी, अब बस लोन के बारे में तो क्या पढ़ोगे, इतना चल जाएगा। ये पूरी एक न्यूज़ होगी, एक न्यूज़ मैंने आपको कंप्लीट करके दे दी। इंडिया को बच्चे मिला है 87 बिलियन डॉलर इन रेमिटेंस। मैंने आपको करंट अफेयर में बच्चे जो डेली करंट अफेयर में कराता हूँ उसमें मैंने रेमिटेंस बताया था आपको, राइट। रेमिटेंस का मतलब क्या होता है, जैसे सपोज करो मैं हूँ, मैं इंडिया का बंदा हूँ, अब मुझे <laughs> पुतिन चाचा बोले कि चाचा आप तो बहुत ही अच्छा पढ़ाते हो, एक काम करो ना, आप रशिया में पढ़ाने लग जाओ, हम आपको खूब रशियन देंगे, I mean Russian currency देंगे, ठीक है। तो मैंने कहा चलो ठीक है, हमें भी रशियन मिलेगी करेंसी तो क्या दिक्कत है। हम चले गए वहाँ पे, वहाँ पे मैंने रूबल में पैसा कमाया, मतलब पैसा तो गलत बोल दिया, मैंने रूबल में अपनी कमाइयाँ करी है, मैंने रूबल में अपनी कमाइयाँ करी है और अल्टीमेटली अब अपने घर पे पैसा भेज रहा हूँ मैं। जब घर पे पैसा मैं भेज रहा हूँ तो वो मैं मैंने उधर से ट्रांजेक्शन करी, मेरे घर वाले को तो रुपये में मिलेगा, तो जो रूबल थी वो कहाँ गई, वो बच्चे आरबीआई रखता है, ठीक है। तो जो भी अमाउंट इंडिया से बाहर रहने वाले लोग इंडिया भेजते हैं उसको बोलते हैं रेमिटेंस। अब सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन इंडिया के, सबसे ज़्यादा लोग इंडिया के वर्ल्ड में अलग अलग देशों में रहते हैं, इसलिए सबसे ज़्यादा जो रेमिटेंस है वो भी इंडिया के पास आते हैं। तो इंडिया ने बच्चे टॉप करा है रेमिटेंस में, ठीक है। और सबसे ज़्यादा पैसा हमारे पास जो आ रहा है इन फॉर्म ऑफ रेमिटेंस वो बच्चे यूएसए से आ रहे हैं, यानी यूएसए से सबसे ज़्यादा कमाइयाँ हम कर रहे हैं वहां पे रह के। तो this is meaning of remittance बच्चे, क्लियर है। अच्छा ये मतलब अच्छा ये बढ़ गई है, आपको पता है कोरोना के बाद अब चीज़ें नॉर्मल हो रही हैं, तो अब वापस से लोग बाग जो यहाँ वहाँ पर आ गए थे वापस जा रहे हैं, काम कर रहे हैं, तो पैसे का फ्लो बढ़ रहा है। रेमिटेंस ओवरऑल अगर ज़्यादा फॉरेन करेंसी किसी भी कंट्री के पास होती है तो ओवरऑल उस कंट्री की इकोनॉमी जो है स्टेबल रहती है, राइट। जैसे सपोज करो कि मेरे पास डॉलर बहुत ज़्यादा है, कल को भाई अपना ऑयल प्राइसेस बढ़ गए, तो मतलब अपने पास डॉलर हुआ तो ठीक है, वरना तो अपना अगर मनी की वैल्यू, रुपए की वैल्यू कम हो जाती है डॉलर के अगेंस्ट, तो हमें ज़्यादा डॉलर देने पड़ेंगे, और मतलब कैसे करेंगे हम उन चीज़ों को मैनेज, राइट। तो अगर अपने पास ज़्यादा है तो वो जो ये शोक्स है ना, ये एब्जॉर्ब कर लेती है इकोनॉमी, ठीक है। तो चलो भाई ये सब है। तो ये किसने रिपोर्ट जारी करी है? माइग्रेशन एंड रेमिटेंस यूनिट ने, जो कि एक डेटा आर्म है वर्ल्ड बैंक की बच्चे, ठीक है। तो ये बात आपको क्लियर होगी, दो बार ये वो करती है। ये इंपॉर्टेंस इंपॉर्टेंस क्या है वो तो मैंने आपको समझा ही दिया कि जो माइग्रेंट्स होते हैं वो भेजते हैं और बस, ठीक है। अदर कंट्रीज, अच्छा इसके अलावा other countries, Latin Latin America, Caribbean countries, Middle East, North Africa, हाँ Africa, South Asia, Asia, sub Saharan Africa, Europe, Central Asia, ये सब यहाँ से भी बच्चे अब धीरे धीरे रेमिटेंसेस बढ़ रही है, राइट। चलो ये हो गया, इंडिया सबसे था सेकेंड नंबर बच्चे चाइना, because again China की पॉपुलेशन भी अपने हमसे तो ज़्यादा इनफैक्ट, लेकिन हम लोग ज़्यादा बाहर रहते हैं, चाइना के लोग बाहर कम सर्व करते हैं, अपने देश में ज़्यादा रहते हैं, हम लोग बाहर ज़्यादा रहते हैं, ठीक है। तो उसके बाद चाइना, फिर मैक्सिको, फिर फिलीपींस, फिर इजिप्ट, ये मतलब वो है बच्चे, राइट। अच्छा सबसे ज़्यादा पैसा लोग कहाँ पे रह कमा रहे हैं? यूएसए में रह कमा रहे हैं, तो USA being the top. Narendra Modi ji बच्चे ग्लासगो गए थे वर्ल्ड लीडर समिट अटेंड करने, COP 26। पहली बात तो ये कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 26 कहाँ पर हुई है? ग्लासगो में हुई है। ग्लासगो कहाँ पर है? यूके में है। ये बहुत इंपॉर्टेंट होगी। इसके बाद सीओपी में क्या हुआ है बच्चे, वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। यूके गए हैं, यूके के प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन है, ये आपको पता होना चाहिए। अच्छा कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी कहाँ पर हुई है बच्चे? ग्लासगो में हुई है, यूके में। किसकी पार्टनरशिप के साथ हुई है बच्चे? इटली के साथ हुई है। पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है करंट अफेयर्स में, ठीक है जी। कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी ये किसके अंडर आती है बच्चे? United nation FCCC। अब बोलोगे सर ये FCCC क्या है? ये भाई साहब क्लाइमेट चेंज के ऊपर है। मैंने कहीं तो full form, exactly full form तो मुझे याद नहीं आ रही है exactly, but it is obviously CC is climate change, CC is climate change, United Nation FC देख लेंगे, फोरम है शायद, हाँ, United Nation forum for climate change, forum for conference on climate change, ऐसा कुछ है। चलो कोई बात नहीं, ठीक है, वो कर लेंगे। But climate change, this is on climate change. तो अब काम क्या रहेगा, जितनी भी चीजें हैं, मतलब जो ये this conference of party on climate change, it is the top body जो कि क्लाइमेट चेंज के रिलेटेड कुछ भी रूल वर्ल्ड वाइड बनाने हैं, तो इससे ऊपर कोई एजेंसी आज के टाइम पे नहीं है। हर कंट्री जो इसका मेंबर है उसकी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, किसी भी तरीके से जो आज क्लाइमेट चेंज हो रही है उसको मिनिमम मिनी मिनिमाइज करा जाए, ठीक है। इस तरीके से कोऑपरेट करो कि अल्टीमेटली क्लाइमेट चेंज पे कम इंपैक्ट पड़े, एजुकेशन को प्रमोट करो, पब्लिक अवेयरनेस को प्रमोट करो कि भाई लोग क्लाइमेट चेंज की तरफ सोचे, इस सब चीज़ें, ठीक है, ओके।
ये हर साल मिलती है बच्चे, 198 मेंबर्स है, इंडिया चाइना यूएसए सब इसके मेंबर है, ठीक है। इसका सेक्रेटरीट बच्चे बोन में लोकेटेड है, दिस इज आल्सो इंपॉर्टेंट। इसके रीजनल ग्रुप्स भी बने हुए बच्चे, Africa, Asia, Latin America, Caribbean, Central Eastern Europe, Western Europe, ये अलग अलग वो बने हुए हैं बच्चे, क्या नाम बोलते हैं, ग्रुप बने हुए हैं। जो भी जहाँ पे भी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी हो रही होती है उस देश का जो एनवायरनमेंट मिनिस्टर होता है वो इसका चेयरमैन होता है उस कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी का, ठीक है। तो बस ये ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 21 जो हुई थी बच्चे पेरिस में, यहीं पे वो एग्रीमेंट साइन हुआ था 2015 में, जिसके तहत बच्चे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स मैं बताता हूँ, sustainable development goals 17 sustainable development goals वो सब यहीं पे साइन हुआ था, इसी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी का आ, वो था बच्चे, ठीक है। तो अभी इंडिया ने बोला है कि इंडिया जो नेट जीरो है वो 2070 तक बच्चे अचीव कर लेगा। इंडिया जो है 2070 तक नेट जीरो अचीव कर लेगा, ये इंडिया ने बोला है, ठीक है। तो this is also current affair point of view से वेरी इंपॉर्टेंट कि हमने कौन से ईयर तक नेट जीरो, नेट जीरो मतलब कि हम कार्बन जो प्रोड्यूस करते हैं that would be net zero by 2017। तो ये बच्चे बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट, ठीक है भाई, ओके। तो ये सब चीज़ें बच्चे हुई है, क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हुई है, हमें भाई क्या अडेप्ट करना है, इन सब चीज़ों की बात है कि ओवरऑल लोगों को ट्रेन करो, लोग समझे इन सब चीज़ों को, ठीक है। आप ज़्यादा से ज़्यादा रिन्यूएबल रिसोर्सेज में इन्वेस्ट करो, ये सब चीज़ें हुई है, ठीक है। और देखो इंडिया के इसमें मतलब ये तो आप पढ़ सकते हो, इसमें मतलब एक बार गो थ्रू कर लो, कुछ ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा इन डेप्थ उन सब चीज़ों को पूछेगा। जो इंडिया के जो पॉइंट है ना वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भाई। इंडिया ने बोला 2070 तक कार्बन न्यूट्रल हो जाएगा, तो ये ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इंडिया के इंडिया के खुद के प्लान, इंडिया ने बोला तीस परसेंट मतलब 2030 तक पचास परसेंट तक कम कर लेगा और वैसे उतना कम कर लेगा, ठीक है। तो ये है बच्चे। और भी एक दो चीज़ें मैंने लिख रखी हूँ कहीं आगे आगे किसी और स्लाइड में है शायद, उसको मैं कराऊंगा आपको, ठीक है। Rating agency Moody's rating agency ने बोला है कि इंडिया की जीडीपी ग्रोथ है 9.3 बच्चे। सुनो, ये वैल्यू जब तक बहुत ज़्यादा न्यूज़ में ना आ जाए ना तब तक उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। कुछ वर्ल्ड बैंक के अकॉर्डिंग, आईएमएफ के अकॉर्डिंग जो वैल्यूज़ है वो कंपेरेटिवली ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाती है, या फिर किसी वैल्यू पे ज़्यादा बहसबाजी हो जाती है वो इंपॉर्टेंट बन जाती है। यहाँ से आपको क्या सीखना है कि ओवरऑल इंडिया की जीडीपी कितनी है, जीडीपी का मतलब क्या होता है, ये सब चीज़ आपको पता होना। GDP stand for gross domestic product. तो जितना भी प्रोडक्ट इंडिया में प्रोड्यूस हो रहा है दैट कम्स अंडर बच्चे जीडीपी, ठीक है। चाहे बाहर का बंदा प्रोड्यूस कर रहा है, कोई भी प्रोड्यूस कर रहा है, इंडियन टेरिटरी में जो भी गुड्स या सर्विसेज प्रोड्यूस हो रही है दैट कॉन्स्टिट्यूट्स इंडियाज जीडीपी, ठीक है। तो मोदी ने बोला है कि 2022 में इंडिया की जीडीपी इतनी रहेगी बच्चे, ठीक है। चलो जी, तारे नू पसंद हाँ, ये अलग अलग देखो, अलग अलग बंदों ने इंडिया की जीडीपी अलग अलग प्रोजेक्ट करी है बच्चे, ये होता ही है, ये करता ही है, ठीक है।
ये टॉप रेटिंग एजेंसी है Moody's, one of the very famous बच्चे रेटिंग एजेंसी जो मतलब इन सब चीज़ों पर प्रिडिक्शन करती है, काफ़ी न्यूज़ में रहते हैं, इसकी ऑथेंटिसिटी काफ़ी रहती है कि मतलब हाँ जो इसने बोला है वो सही जाएगा, राइट। चलो हाँ, ये बता रहा था ना, इंडिया ने बोला है जो नेट जीरो 2070 तक अचीव कर लेगा, उसमें इंडिया के कुछ मैं टारगेट बताता हूँ। एक तो वो मैंने आपको बता ही दिया था कि 50% हम 2030 तक कर लेंगे, ठीक है, 2070 तक हम नेट जीरो ही हो जाएंगे। ये 5 बिग गोल्स इंडिया है, जैसे उन्होंने 5 पॉइंट फॉर्मूला, तो ये आपको पता होना चाहिए। ये हमने अभी बोला है कि हम इस 5 पॉइंट फॉर्मूला को अप्लाई करेंगे, तो भाई 2070 तक नेट जीरो करना है, कार्बन एमिशन को हमने 1 बिलियन टन तक कम करना है 2030 तक, ठीक है, रिन्यूएबल एनर्जी को बढ़ाना है बच्चे, और हम चाहते हैं कि जितनी टोटल एनर्जी प्रोडक्शन हो जाए 50% रिन्यूएबल सोर्सेज से हो जाए 2030 तक, कार्बन इंटेंसिटी को 45% तक कम कर देना है, नॉन फॉसिल एनर्जी कैपेसिटी को 500 गीगावाट तक पहुंचा देना है 2030 तक। ये 5 पॉइंट्स है, this 5 points are very important, paper प्रश्न इनसे पूछा जा सकता है। इंडिया का टारगेट या फिर which of the following was not 5 big goals, इस टाइप का पेपर में प्रश्न बिल्कुल पूछा जा सकता है बच्चे, ठीक है जी। हाँ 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 चलो जी, बहुत ही बेहतरीन। और इंडिया इसमें एक्चुअली बहुत अच्छा काम भी कर रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। सोलर आपने देखा होगा आपके आसपास कि सोलर एनर्जी वगैरह पे कितना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हो रहा है, घर घर में सोलर एनर्जी लगाई जा रही है, तो काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट इस चीज़ पे हो रहा है, ठीक है। इंडिया ने 175 बच्चे गीगावाट तक इंस्टॉल कर लिया था 2022 में, और इंडिया ने बोला है 500 गीगावाट तक अप्रोक्सीमेटली हम अचीव करेंगे 2025 तक, लेकिन चैलेंजिंग है, काम चल रहा है, मतलब फिर भी इंडिया is doing very मतलब गुड इन दिस, ठीक है। तो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी में जो भी इंडिया वायदे करके आता है उसको पूरे करता है। ये देख लो, ये फुल फॉर्म आ गई, United Nation Framework Convention on Climate Change, ठीक है, ये फुल फॉर्म आ गई, ये भी आपको पता होनी चाहिए कि इसकी पूरी फुल फॉर्म क्या है बच्चे, ठीक है। तो इंडिया इज डूइंग ग्रेट, और ये अपने इस समिट में भी हमने उस चीज़ को मतलब रखा है और अच्छे से हम उस चीज़ पे काम कर भी रहे हैं। नेक्स्ट जाता है Rajnath Singh address Indo Pacific regional dialogue. तो एक तो ये आ जाता है किसने एड्रेस करा है, तो चलो ये तो ठीक है, राजनाथ सिंह ने जी ने एड्रेस करा है। तो what is this Indo Pacific regional dialogue, आपको पता होना चाहिए भाई इंडो पैसिफिक रीजन कौन सा है, ये देखो दिखा देता हूँ। So this is Indian Ocean plus Pacific Ocean is Indo Pacific region. ये आज के टाइम पे one of the most crucial region है, because यहाँ पे हम चाइना की सुप्रीमेसी नहीं बढ़ना चा-, बढ़ना देने दे, चाहते हैं, because आपको पता है चाइना तो अपना नेवल बेस बना लेता है कहीं भी, और फिर ऑब्वियसली हमारे जैसे कंट्रीज को उससे दिक्कत होती है, हमें नहीं बहुत सारी कंट्रीज को उससे दिक्कत होती है। तो इसलिए बच्चे इसी चीज़ को रखते हुए अब इस टाइप के फॉर्म्स वो कर गए, कर दिए गए हैं ऑर्गेनाइज। तो this is Indo Pacific regional dialogue, this is one of the top dialogue बच्चे मैरीटाइम स्ट्रेटेजी को लेके, वन ऑफ द टॉप वो है। इसको ऑर्गेनाइज कौन करता है? National maritime foundation. इसको ऑर्गेनाइज कौन करता है? नेशनल मैरीटाइम फाउंडेशन, जो कि इंडियन, जो कि नेवी का चीफ नॉलेज पार्टनर भी है बच्चे, ठीक है। तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। ये पहला जो इस टाइप का डायलॉग है 2018 में हुआ था बच्चे, ठीक है भाई। अब 2021 में अक्टूबर में बेसिकली ये हुआ है, ठीक है। थीम इस बार की क्या है? थीम कैन बी इंपॉर्टेंट बच्चे, evolution in maritime strategy during the twenty first century, imperative challenges and way ahead. Theme भी पेपर में पूछी जा सकती है बिकॉज ये इंपॉर्टेंट बन गया है। देखो ऐसा नहीं है ये अब ये ढीला वाला काम नहीं है, this is important, very important. Indo Pacific वाला तो रीजनल डायलॉग्स है, इट इज इंपॉर्टेंट. चलो ये हो गया बच्चे। चलो कुछ ऐसा, बस बस बहुत है इतना ही। इंडो पैसिफिक रीजन, अच्छा हाँ मतलब ठीक है, इंडो पैसिफिक रीजन की बात है भाई, मतलब क्यों इतना ज़्यादा मतलब इंपॉर्टेंट है, मतलब बहुत ही मतलब इंपॉर्टेंट एरिया है ही। वर्ल्ड पॉपुलेशन 61% इस एरिया में है बच्चे, मेगा सिटीज फिफ्टी तीस में से 15 मेगा सिटीज इसमें है, ठीक है। सिक्योरिटी ट्रीटीज यूएसए की इसी रीजन में है, यूएस ट्रेडिंग पार्टनर बड़े बड़े इसमें है, तो ऑब्वियसली यहाँ पे एक ओवरऑल सुरक्षा मेंटेन करना, इस रीजन में शांति मेंटेन करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, ठीक है। प्रीवियस रीजनल डायलॉग्स जो 2018 में हुआ था, जो मैंने बताया पहला था, 2019 में हुआ था, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए। क्या इंपॉर्टेंट है कि पहला कब हुआ था? 2018 में हुआ था, 2021 में हुआ। अब थीम क्या है, ओवरऑल क्या कंट्रीब्यूशन है इसका, क्यों करा जाता है, ये सब चीज़ आपको पता होनी चाहिए, right. Okay, first manned Asian ocean mission Samudrayaan Chennai में बच्चे लॉन्च करा गया। मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज ने बच्चे इसको लॉन्च करा। M O S stand for ministry of earth sciences. आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि मिनिस्टर कौन है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज का, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज का मिनिस्टर कौन है बच्चे, ये आपको मुझे बताना है। जैसे आपने देखा हो ना चंद्रयान था, ठीक है, तो बच्चे ऐसे इन द सेम मैनर बच्चे समुद्रयान भी है। क्या करेगा, इन डेप्थ में जाके वहां पे स्टडी करेगा, डीप ओशन स्टडी होगी, एक्सप्लोरेशन होगी भाई, वहां पे कितने कुछ रिसोर्सेज हमें मिल सकते हैं आपको पता ही होगा, ठीक है। तो इसमें कौन सा व्हीकल है बच्चे, this is Matsya, very important name बच्चे, मत्स्य, ठीक है, मत्स्य सिक्स थाउजेंड, ठीक है, ये सिक्स थाउजेंड मीटर तक की डेप्थनेस में जाना है, इस वजह से बेसिकली ये मत्स्य सिक्स थाउजेंड नाम इसका रखा गया है। आपको पता होगा सबमरीन्स वगैरह 200 से 300 मीटर डेप्थनेस में ही होती है बस, ये 6000 मीटर था। आप आप सोच के देखो, बहुत ही ज़बरदस्त मतलब वो है, मतलब इजी नहीं है ये चीज़। आपने किसी ने मूवी देखी हुई था गाजी अटैक, उसमें देखा नहीं साढ़े तीन सौ मीटर पे जब जाती है तो प्रेशर कितना ज़्यादा बढ़ जाता है कि फिर पानी लीक होने लग जाता है, है ना, आपने देखी होगी मूवी वो। तो ये सिक्स थाउजेंड मीटर पे जाने की बात कर रही है, तो चंद्रयान से छोटा मिशन नहीं है, ये भी उतना ही बड़ा मिशन है। So this is Matsya six thousand, important, ठीक है। तो समुद्रयान के बारे में बच्चे बातें करी है हमने, इंपॉर्टेंट है, काफी इंपॉर्टेंट है।
ओहो, डीप ओशियन मिशन, ठीक है। मत्स्य के बारे में चीज़ें लिखी गई है कि क्या क्या एक्सप्लोर करेगा ये, ठीक है। हमने खुद बनाया है बच्चे ये, ठीक है। बजट कितना था, ये सब चीज़ें कितनी थी, ये सब है। ओके, सागरमाला प्रोजेक्ट बच्चे अभी पीछे पेपर में आया था सागरमाला प्रोजेक्ट के बारे में, तो आपको पता होना चाहिए what is Sagarmala project. आपको मैं बेसिकली ये होमवर्क ही दिया है मैंने आपको कि अल्टीमेटली ये क्या है, इनके बारे में आपको थोड़ा सा आइडिया लेना है। कमेंट सेक्शन में आपको इनके बारे में चीज़ें सबमिट करनी है कि ये प्रोजेक्ट किस किस चीज़ से रिलेटेड है। थोड़ा सा मतलब जैसे क्या करना है, मैं जानबूझ के दी चीज़ आपको पता है जो मेरे साथ डेली करंट अफेयर कर रहा है, थोड़ा थोड़ा मैं जानबूझ के होमवर्क टाइप की चीज़ें देता रहता हूँ। तो आपको कुछ नहीं, इसको एज it is लिख देना है और गूगल में कॉपी पेस्ट करना है, जानने की कोशिश करना है। ये इसलिए because current affair, ताकि आप कभी किसी पे डिपेंडेंट ना रहो, खुद ही गूगल करने की आदत डल जाए एंड ओवरऑल एक अच्छी डायरेक्शन में आप आगे बढ़ पाओ बच्चे। तो ये काम है, तो ये आपको बच्चे जलूल जलूल करना है, ठीक है। प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी ने बच्चे पद्मा अवार्ड्स दिए हैं राष्ट्रपति भवन में, ठीक है। आपको पता ही है ये अवार्ड्स दिए जाते हैं, मैं दिखा देता हूँ, देखो this is Vibhushan, this is Bhushan, this is Padmashri, ठीक है। Padma Bhushan, Padma Vibhushan and Padmashri award, ये तीन अवार्ड है बच्चे, ठीक है। तो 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 ठीक है, हाईएस्ट अवार्ड्स हैं ये सब, ठीक है। पद्म विभूषण किस लिए है, भूषण किस लिए है, पद्मश्री वो किस लिए है, तो ये सब अलग अलग चीज़ें हैं। कुछ नहीं, पेपर में आपके क्या प्रश्न आ सकते हैं कि किस किस बंदे को कौन कौन सा अवार्ड मतलब इस बार दिया गया, पेपर में ये प्रश्न आ सकता है। तो मैंने कहा था कि सभी को मतलब बेसिकली ऐसे याद करो, लेकिन मतलब एक बार गो थ्रू जरूर कर लो, पेपर में प्रश्न आ जाएगा कि भाई रिसेंटली इनमें से किन को पद्म विभूषण अवार्ड मिला है, किन को नहीं मिला, इस टाइप के प्रश्न आ जा सकते हैं। तो जैसे आप पद्म विभूषण की बात करो तो सेवन रिसिपेंट है बच्चे, तो शी जिंजो एबे जो कि जापान के पीएम हैं उनको मिला ये, ठीक है। एस पी बाला सुब्रमण्यम इनको मिला, तमिलनाडु के बंदे थे। डॉक्टर बेले मोनप्पा हेज इनको मिला, कर्नाटका के थे। नरेंद्र सिंह कंपनी, ठीक है, ये साइंस इंजीनियरिंग में मिला इनको। मौलाना वहीदुद्दीन खान बच्चे स्पिरिचुअलिज्म में मिला। बीबी लाल आर्कियोलॉजी में मिला। सुदर्शन साहू इनको बच्चे आर्ट से मिला, ठीक है। इसके अलावा पद्म भूषण बच्चे, ठीक है, के एस चित्रा को मिला, तरुण गोगोई को मिला, चंद्रशेखर कामरा को मिला, सुमित्रा महाजन को मिला, ठीक है, नृपेंद्र मिश्रा को मिला, काशूबाई पटेल को मिला। अच्छा, ये भी ये भी साथ साथ पढ़ लेना किस किस मतलब किस किस इंडस्ट्रीज से हैं, ये भी साथ साथ पढ़ लेना, ठीक है। कालबे सदीक को मिला, तलोचन सिंह को मिला, रामविलास पासवान को मिला, ठीक है। जिन जिन लोगों ने काम करा है, ये लिस्ट बहुत ज़्यादा लंबी है। एक सौ दो रिसिपेंट है बच्चे पद्मश्री के, पद्मश्री के एक सौ दो रिसिपेंट है, इतना तो नहीं हो पाएगा <laughs> ठीक है। तो ओवरऑल एक सौ उन्नीस बंदों को बेसिकली अवार्ड्स इस बार दिए गए हैं, एक सौ दो, सात और दस।
हाँ जी, तो जी Modi ji one of the top global leader बन के उभरे हैं, ठीक है, विद 70% अप्रूवल रेटिंग बच्चे। तो इन्होंने मतलब जैसे कितने लोग बेसिकली भरोसा करते हैं इनके इंटरनेशनल प्रेजेंस पे, ठीक है, तो he is one of the top leader बच्चे, ठीक है। इनको मतलब सबसे ज़्यादा यूथ ने सबसे ज़्यादा पसंद करा है बच्चे इनको, ठीक है। मैं दिखाता हूँ एक रेटिंग ऐसे, देखो इस टाइप की रेटिंग मतलब लोगों ने, मतलब ऐसा मत सोचना सो मतलब पूछा गया बंदा कैसा है तो हाँ या ना में, तो 70% सबसे ज़्यादा है। आप देखो मैं आपको दिखाता हूँ, ये यहाँ पे दिखेगा, ठीक है। मतलब जो बिडेन को लेके देख रहे हो, अप्रूव, don't know या नो ओपिनियन, डिसअप्रूव। तो ये मतलब this is comparatively best, Narendra Modi best, ठीक है। मतलब ग्लोबल प्रेजेंस है ये, ये इस चीज़ को दिखाता है वर्ल्ड वाइड, ऐसा नहीं है। श्रीनगर ने यूनेस्को की क्रिएटिव सिटी नेटवर्क्स में बच्चे एंट्री मार ली है under crafts folk and art gallery. तो दो प्रश्न बन गए, एक तो कि कौन सी स्टेट ने अभी एंट्री करी है यूनेस्को की इस क्रिएटिव सिटी नेटवर्क में, एक कौन सी कैटेगरी में करी है। दो चीज़ें पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा बच्चे इंपॉर्टेंट बन जाती है, ठीक है। तो श्रीनगर ने करी है बच्चे craft folks and arts category में बच्चे श्रीनगर ने करी है। श्रीनगर मतलब मैं गया हूँ लाइफ में एक बार श्रीनगर घूमने 2013 में या 2014 में, ऐसा ही था, 13 में था शायद, ठीक है। तो औसम जगह है, मतलब दोबारा भी ज़रूर जाना चाहूँगा मैं यहाँ पे, और एक दो साल बाद डेफिनेटली जाएंगे ही, ठीक है। तो श्रीनगर ने रिसेंटली इसमें एंटर करा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वेरी गुड, ठीक है। This is scene of Dal Lake. हाँ जी, ये बच्चे अलग अलग कैटेगरी है जिस कैटेगरी में जा सकते हैं, craft and folk arts, media arts, film design, gastronomy. अच्छा एक काम करो, मुझे बताना है, अच्छा फिल्म तो बता ही दूंगा, गैस्ट्रोनॉमी में, गैस्ट्रो मतलब खाना पीने वाला, तो कौन सी स्टेट है इंडिया के, कौन सी सिटी है इंडिया की बेसिकली, ठीक है, जिसको गैस्ट्रोनॉमी में एंट्री मिली थी पिछले साल, आपको बताना है कौन सी सिटी है जिसको गैस्ट्रोनॉमी, खान पान, गैस्ट्रोनॉमी रिलेटेड टू खान पान, ठीक है, तो कौन सी सिटी को लास्ट ईयर एंट्री मिली थी अंडर गैस्ट्रोनॉमी कैटेगरी, ये आपको बताना है। आपको मतलब आपने जरूर नाम सुना होगा, इस बात की गारंटी है, ठीक है। तो बस बस यही बच्चे बात है, यूनेस्को के बारे में थोड़ी बहुत चीज़ें दी गई है। और तो अच्छा हाँ, this is important कि कौन कौन सी रिपोर्ट्स जो है बेसिकली यूनेस्को रिलीज करता है, पेपर में ये चीज़ पूछी जा सकती है। इंक्लूजन इन एजुकेशन, ये चीज़, ठीक है। State of education report for India, ये बच्चे, ये यूनेस्को साइंस रिपोर्ट, ये तो पता ही लग गया। चलो बहुत है। चलो दूसरा होमवर्क दे देता हूँ एक काम, जब उस उसमें एक्चुअली सारे आ जाएंगे। इंडिया से सिक्स्थ सिटी है जिसको यहाँ पे एंट्री मिली है। ओहो यार मैं लिख देता हूँ ना चीज़ें, चलो एक काम करना, अभी लिख तो दी है मुंबई, चेन्नई, हैदराबाद, वाराणसी, जयपुर, ये तो आपको पता लग गया कि भाई अब सिक्स सिटी है। मुझे जानना है चेन्नई किस कैटेगरी में, मुंबई किस कैटेगरी में, हैदराबाद किस में, वाराणसी किस में, जयपुर किस में। बात आई समझ में? कौन इनमें से कौन कौन से किस किस कैटेगरी में है, बनाते हुए नहीं सोचा कि इसको होमवर्क देना है, मुझे पता है आधी जनता भी नहीं करेगी। ठीक है, लीड्स रिपोर्ट आई बच्चे, Leeds report 2021, Gujarat best performing state है बच्चे, हर बार की तरह। ठीक है, लीड्स की फुल फॉर्म सुनो तो logistic ease across different state, मतलब कि सबसे इजी कौन सी स्टेट्स में, स्टेट में है बच्चे लॉजिस्टिक्स की सप्लाई, या मतलब लॉजिस्टिक्स का पूरा मतलब जो चेन मैनेजमेंट है कौन सी स्टेट में सबसे इजी है, ये है बेसिकली प्रश्न। ठीक है, तो जी गुजरात इसमें टॉप रैंक पे है, Gujarat is on the top of this. ठीक है, तो लीड्स रिपोर्ट किस लिए बच्चे, मैंने बता दिया कि ओवरऑल स्टेट्स में यूनियन टेरिटरी में लॉजिस्टिक्स मैनेजमेंट को रिलेटेड को रिलेट करते हुए है, 2018 में है। ये अलग अलग स्टेट के इंफ्रास्ट्रक्चर को देखता है कि वो और पॉलिसीज को देखता है कि किस तरीके से काम करता है। ठीक है, तो अल्टीमेटली अलग अलग पैरामीटर्स पे इनको जज करा जाता है। एंड अगेन मैंने बताया गुजरात सबसे टॉप मोस्ट स्टेट है इस चीज़ में, सबसे ज़्यादा वेल मैनेज चीज़ें वहाँ पर है, एफिशिएंट लॉजिस्टिक्स गुजरात बच्चे प्रोवाइड कर रहा है। ठीक है, सेकंड रैंकिंग पे भी हरियाणा है, फिर पंजाब है, तमिलनाडु है, तो ये सब है। ठीक है, चलो बस और तो क्या ही है। आ, दिल्ली अमंग यूटी सबसे बेस्ट है बच्चे। ठीक है, ओके, बस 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 बस। हाँ, इसी से रिलेटेड बच्चे PM Gati Shakti master plan, dedicated freight corridor, Sagarmala, Bharatmala परियोजना, ई वे बिल इंटीग्रेशन, ये सब लॉजिस्टिक्स को इंप्रूव करने के लिए। मतलब गति शक्ति नाम से समझ रहे हो कि ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी मतलब फास्ट डिलीवरी हो सके, डेडिकेटेड फ्राइट कॉरिडोर, डेडिकेटेड किसी चीज़ के लिए बच्चे कॉरिडोर कुछ सामान सप्लाई करने के लिए, सागर माला, सागर को माला पहनाई जा रही है, ठीक है, मतलब <laughs> एंड भारत माला, भारत को माला पहनाई जा रही है, एक रोड कंस्ट्रक्ट कर रहा है, एक सी रूट्स को कनेक्ट कर रहा है। ठीक है, E V E E way bill, e way bill क्या होता है, जब एक स्टेट से दूसरे स्टेट जाता है आपने देखा होगा टोल लगता है। ठीक है, तो उस टाइम पे ई वे बिल अगर है तो उसे टाइम कम से कम लगता है, चीज़ों में दिक्कत नहीं होती ट्रांसपोर्टेशन में। तो इस टाइप के इनिशिएटिव लीड्स से रिलेटेड ही स्टार्ट करे गए हैं। लीड्स की फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए, मिनिस्ट्री एंड कॉमर्स इंडस्ट्री इस रिपोर्ट को रिलीज करती है, ये बात आपको पता होनी चाहिए। हाँ जी, आगे चलते हैं हम। आगे है union home minister Amit Shah has chair the southern zonal council. देखो ये मुझे इसमें आपको ये नहीं बताना है कि अमित शाह जी वहां गए हैं, वो तो हर जोनल काउंसिल के जो चेयरमैन होते हैं, जो हेड होते हैं बच्चे, वो होम मिनिस्टर ही होते हैं। मुझे बताना है कि there are council like this है क्या, कि जैसे, जैसे साउदर्न काउंसिलिंग और, और भी दिखाऊंगा मैं, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट काउंसिल होता क्या है, जैसे साउथ की स्टेट है, हमें यहाँ से देख के सब कुछ सेम सा लगता है, होता ही है, तो भाई आपस में उन लोगों की कोऑर्डिनेशन अच्छी बनाई जा सके, इसके लिए एक प्लेटफॉर्म बनाया गया, it is a non constitutional body interstate councils, ठीक है। तो ये सीन देख लो, ये साउदर्न काउंसिल की जोनल मीटिंग आप देख सकते हो, कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर, आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर, आप सब देख सकते हो। तो it was twenty ninth meeting of southern zonal council. मैं आपको बताता हूँ, ये सब तो ठीक है, मैंने इसी चीज को यहाँ पे लिखा हुआ है। देखो जोनल काउंसिल है, these are non constitutional body. Aim क्या है, एम है प्रमोट करना coordination cooperation among the states, ठीक है। जोनल काउंसिल का चेयरमैन होता है बच्चे union home minister, vice chairman होते हैं chief minister of the states, and members होते हैं chief ministers and two other ministers nominated by the governor, right है, ठीक है। अब देखो नॉर्दर्न जोनल काउंसिल है, कौन कौन से स्टेट है वो देख लो, Haryana, Himachal, Jammu Kashmir, Punjab, Rajasthan, national capital of Delhi and Chandigarh, ठीक है जी। सेंट्रल आ गया, सेंट्रल में देख लो छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश। आगे आ जाओ, ईस्टर्न काउंसिल आ गया, बिहार, झारखंड, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल। वेस्टर्न आ गया बच्चे, गोवा, गुज्जू, महाराष्ट्र, दमन दीव, दादरा नगर हवेली। सेंट्रल जोनल काउंसिल आ गया, ये सेंट्रल कहाँ से आ गया, this this should be southern बच्चे, सेंट्रल नहीं है, it should be southern. Andhra Pradesh, Telangana, Karnataka, Kerala, Tamil Nadu, Puducherry. North east council आ गया बच्चे, सारी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स आ गया, असम, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, त्रिपुरा, मिजोरम, मेघालय, सिक्किम, नागालैंड, ठीक है भाई। तो ये बेसिकली जोनल काउंसिल है, काम मैंने बता दिया, हर मीटिंग को चेयर करेगा होम मिनिस्टर, काम मैंने आपको सारा बता ही दिया। Indian railways to start Bharat Gaurav trains, ठीक है, टू बूस्ट टूरिज्म। तो आपको पता होना चाहिए कि what is this Bharat Gaurav trains, आपको ये चीज पता होनी चाहिए। बाकी चीजें तो ओपी है, इसका ज्यादा कुछ वो नहीं है। है क्या, हम बेसिकली अपना जो हेरिटेज है ना वो बच, बेसिकली बच्चे दिखाना चाहते हैं, ठीक है। हम बेसिकली जो अपनी हेरिटेज है वो दिखाना चाहते हैं। ये रेगुलर ट्रेन नहीं होगी बच्चे, इनका प्रॉपर एक टाइम टेबल होगा, ये टूरिस्ट सर्किट्स को कवर करेगी। मैंने आपको थीम बेस्ड सर्किट्स के बारे में पहले ही बताया था, जैसे बुद्धिज्म में बताया था, रामायण सर्किट बताया था, बताया था सारा मैंने, गांधीयन सर्किट बताया था। तो ये थीम बेस्ड सर्किट्स है, उनके लिए बच्चे भारत गौरव ट्रेन होगी, 180 भारत गौरव ट्रेन अलग अलग उसमें रन करेगी बच्चे, प्रॉपर मतलब ज़बरदस्त फाइव स्टार फैसिलिटीज आप देख रहे हो ट्रेन के अंदर दी जाएगी, देख रहे हो, ऐसी चीज़ें तो फ्लाइट में एग्जिस्ट भी नहीं करती, ये ये दी जाएगी। अल्टीमेटली टूरिज्म इंप्रूव करना है अपने को, और एक वो चीज़ तो है ही नॉर्मल कि लोगों के लिए अच्छा रहेगा ये सब। तो गुरु कृपा ट्रेन, ठीक है, तो जो गुरु नानक देव जी हैं उनसे जुड़े जितने प्लेसेस हैं वहाँ पे ट्रेन रन करेगी बस, राइट है। इसके अलावा और भी ट्रेन है, आप देख लो, Swadesh scheme, Prasad scheme, Buddhist conclave, देखो अपना देश, ये अलग इनिशिएटिव्स है। हर चीज़ का पर्पस एक ही है कि हमें टूरिज्म सेक्टर को एक बूस्ट देना है, और कुछ नहीं है, टूरिज्म सेक्टर को एक बूस्ट देना है बस, राइट है।
चलो जी, भारत गौरव ट्रेन स्कीम के बारे में बातें सब ठीक हो ही गई, न्यूज़ में क्यों है हो गया। President Ramnath Kovind ji has given the national sports award 2021। इसमें दो टाइप के प्रश्न आते हैं बच्चे, एक तो किसको कौन सा अवार्ड मिला, एक कौन सा बंदा कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, बस ये ये प्रश्न आता है, ये आपको ये चीज़ याद कर लेना है। तो राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड क्या होता है, द्रोणाचार्य क्या होता है, अर्जुन क्या होता है, ध्यानचंद क्या होता है, ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड जिस ये ये इंपॉर्टेंट है because बच्चे इसका नाम पहले राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड हुआ करता था, अब मेजर ध्यानचंद आपको पता है मेजर ध्यानचंद जी के नाम पे इसको कर दिया गया है। It is the highest award जो कि किसी स्पोर्ट्स पर्सन को दिया जाता है। इसमें एक मेडल होता है, सर्टिफिकेट होता है, 25 लाख का कैश प्राइज होता है बच्चे। नाम चेंज हुआ है। अर्जुन अवार्ड के बारे में देख लो, ये नेशनल स्पोर्ट्स इवेंट्स में बच्चे जब अच्छा परफॉर्म करोगे तो भाई ये पिछले चार साल में अच्छा परफॉर्म करोगे ये दिया जाएगा। इंपॉर्टेंट इस बार मेजर ध्यानचंद है। द्रोणाचार्य नाम से पता लग रहा है, जो कोच होते हैं उनको दिया जाता है, राइट। पंद्रह लाख रुपए देते हैं द्रोणाचार्य की वो मेडल देते हैं। ध्यानचंद अवार्ड जो है बच्चे 2012 में दिया गया था, 10 लाख एक सर्टिफिकेट मिलती है, ठीक है। मौलाना अब्दुल कलाम आजाद ट्रॉफी दी जाती है, यूनिवर्सिटी लेवल पे परफॉर्मेंसेस पे दिए जाते हैं। राष्ट्रीय खेल पुरुषोत्तम, ठीक है, ठीक है, ठीक है। इसके अलावा और भी सरकार जो काम कर रही है, खेलो इंडिया स्कीम ला रखी है ताकि स्पोर्ट्स में डेवलपमेंट हो, नेशनल स्पोर्ट्स डेवलपमेंट फंड करा है बच्चे, national sports talent contest scheme है, sport authority of India training centre scheme है, स्पेशल एरिया गेम्स है, ये सब चीजें बच्चे सरकार काम कर रही है। तो आपको पता होना चाहिए क्या आपका अभी वही है कि भाई कौन कौन से मेडल किस किस को मिले हैं, अवार्ड किस किस को मिले हैं, ये आपका बेसिकली काम बच जाएगा जो आप मुझे कमेंट सेक्शन में सबमिट करोगे बच्चे, ठीक है। इंडिया और फ्रांस ने बच्चे जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज परफॉर्म करी, that is known as exercise Shakti, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि एक्सरसाइज शक्ति किस किस के बीच में है, कहां पर हुई है और और कौन सी इंडिया और फ्रांस के बीच में मिलिट्री एक्सरसाइज है। देखो मिलिट्री एक्सरसाइज दुनिया भर की है, लेकिन जो रिसेंटली होती है ना वही सबसे इंपॉर्टेंट बन जाती है। तो मैं हमेशा पिछली क्लास से मैंने आपको कराई थी, यहाँ भी आपको मैं करा रहा हूँ, तो it is important बच्चे। तो एक्सरसाइज शक्ति किस किस के बीच में बच्चे, इंडिया एंड फ्रांस के बीच में है, ये चीज आपको पता होनी चाहिए। बाइनियल एक्सरसाइज यानी दो साल में एक बार होती है, ठीक है। ओके, लास्ट एडिशन 2019 में हुआ था राजस्थान में। इस बार ये कहाँ पर हुआ, ठीक है ठीक है ठीक है, अच्छा इस बार फ्रांस में हुआ बच्चे, ठीक है। और कौन सी एक्सरसाइज इंडिया और फ्रांस के बीच में हो रही है? Varuna desert knight Garud Shakti, desert knight and Garud air exercise है, वरुण नेवल एक्सरसाइज है, शक्ति आर्मी एक्सरसाइज है। तो ये बच्चे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको पता होनी चाहिए ये बातें, ठीक है। मैंने बताया था फ्रांस में हो रही है फेजस, because एक बार ये फ्रांस में होती है, एक बार इंडिया में होती है, ऐसे ऑल्टरनेट बच्चे ये चलती है, राइट। इसके अलावा और एक्सरसाइज बच्चे हैं, एक गगन शक्ति। गगन शक्ति क्या है, अपनी ये अपनी एक्सरसाइज है बच्चे, जिसमें इंडियन ओशन रीजन में हम अपनी वो दिखाते हैं कि अपनी एयरफोर्स की क्या डोमिनेंस है। गरुड़ शक्ति इंडिया इंडोनेशिया के बीच में है, मित्र शक्ति बच्चे इंडिया श्रीलंका के बीच में है, हीरे हरिमनु शक्ति बच्चे इंडिया और मलेशिया के बीच में है। जितनी भी शक्ति शक्ति है ये हमने कवर कर दी, राइट है।
क्लियर हो गया मामला? बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसे ही रैंडम याद होगी, एक पूरी लिस्ट लेके बैठोगे ना तो याद नहीं होगी मिलिट्री एक्सरसाइज। मिलिट्री एक्सरसाइज आपको याद ही ऐसे होगी बच्चे। क्लियर है मामला? चलो जी, Gagan connect, sorry Ganga connect concludes in London. देखो गंगा बड़ी पॉपुलर है, ऑपरेशन गंगा आपको पता होगा, रिसेंटली हमने जो अपने वॉर से बंदों को निकाला है, ठीक है। तो this is Ganga connect बच्चे। गंगा कनेक्ट कहाँ पे कंडक्ट हुआ? लंदन में हुआ बच्चे, ग्लासगो में, ठीक है। ग्लासगो आपको पता ही है, उधर यूके में लोकेटेड है। क्या है भाई, अपना एफर्ट है, गंगा को क्लीन करना है, ऑब्वियसली अपनी होली रिवर है, क्लीन करना तो बनता ही है। तो अब जो भी देखो गंगा रिवर की इंपॉर्टेंस और उसको लेके क्या कदम हम उठा रहे हैं, ये सारी की सारी चीज़ें बच्चे इसमें शोकेस करी जाती है, राइट। इसमें ये सारी चीज़ें शोकेस करी जाती है। हम बच्चे अवेयरनेस बढ़ा रहे हैं प्रोटेक्ट करने के लिए गंगा को, और भी मतलब पूरा एक इकोसिस्टम we are developing बच्चे, राइट है। बहुत ही बेहतरीन। So this was Ganga connect, significance वगैरह तो ठीक है। की इनिशिएटिव जो जो भारत ने लिए हैं रिलेटेड दिस, ये आप पढ़ सकते हैं बच्चे क्या क्या इनिशिएटिव ले ले लिए हैं, बाकी तो बस ठीक है। ये आपको पता होना चाहिए गंगा कनेक्ट एग्जीबिशन इस बार कहां पर हुआ है, लंदन में हुआ है। ये आपके current affair point of view से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये जो अपनी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी हुई ना ग्लासगो, उसके साथ साथ हो गया सिस्टम में, ठीक है जी। Kesare Hind declared as Arunachal Pradesh state butterfly, very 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 important बच्चे, इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या बताऊं मैं, ठीक है। बहुत ज्यादा साइंटिफिक नेम का इनको पता होना चाहिए, टेनुपल्पस इमरपेलिस, ये बच्चे इसका साइंटिफिक नेम है, बहुत ही रेयर बटरफ्लाई है। इसको बता दिया मैंने, इसको बच्चे अरुणाचल प्रदेश का स्टेट बटरफ्लाई इसको बच्चे टैग मिला है, ठीक है। इसके अलावा ये और भी जगह मिलती है, वेस्ट बंगाल, मेघालय, असम, सिक्किम, मणिपुर, यहाँ भी बच्चे मिलती है ये, ठीक है। इसके अलावा Nepal, Bhutan, Myanmar, Laos, Vietnam, southern China में मिलती है बच्चे, ठीक है। इसका प्रोटेक्शन मतलब ये भी पूछ सकता है, ये इंपॉर्टेंट है। नियर थ्रेटेंड आईयूसीएन स्टेटस क्या है, because जब मतलब ये जब किसी की नेशनल बटरफ्लाई डिक्लेयर हुई है तो it's become important, तो उससे रिलेटेड चीजें पूछी जा सकती है बच्चे, राइट है। चलो, United States of America becomes one zero one member country of International Solar Alliance. Try to understand International Solar Alliance की फाउंडेशन किसने रची थी बच्चे? इंडिया एंड फ्रांस दो कंट्री थे जिन्होंने इंटरनेशनल सोलर अलायंस की ये बेसिकली संरचना रची थी। तो यूएस से इसका वन जीरो वन मेंबर बना है। इसका हेडक्वार्टर बच्चे गुरुग्राम में लोकेटेड है। ना काम क्या है कि जितनी भी वो कंट्री है जहाँ पे सोलर एनर्जी भरपूर मात्रा में उपलब्ध है, बेसिकली उनका मतलब एक ग्रुपिंग है कि ज़्यादा से ज़्यादा हम सोलर एनर्जी को यूज़ करके, because it is a renewable form of energy, तो इसको यूज़ करके हमें मामला सेट करना है, मामला बनाना है। तो यूएस से इसका वन जीरो वन मेंबर बना है, तो इंपॉर्टेंट आपके लिए बन जाता है इंटरनेशनल सोलर अलायंस के बारे में। मेंबर कंट्री यूएसए जैसी कंट्री बनी है तो भी इंपॉर्टेंट बन जाता है, हेडक्वार्टर इंपॉर्टेंट बन जाता है, इंडिया फ्रांस का इनिशिएटिव था ये भी इंपॉर्टेंट बन जाता है।
ठीक है। इंटरनेशनल सोलर अलायंस के बारे में मैंने बातें कर ली। ये इसका जो वो है बच्चे मोटो है one sun one world one grid, ये बच्चे इसको इंप्लीमेंट करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 2015 में इसको यूएनएफसीसीसी कॉन्फ्रेंस के बाद लॉन्च करा गया था। इंडिया एंड फ्रांस का इनिशिएटिव था। आज के टाइम पे 101 मेंबर हो चुके हैं। हेडक्वार्टर बच्चे गुरुग्राम में लोकेटेड है, ठीक है। न्यूज़ में बता दिया क्यों है, बस ठीक है। World's first first bitcoin city planned in El Salvador, very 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 important बच्चे, ठीक है। एल सल्वाडोर में बच्चे वर्ल्ड्स की फर्स्ट बिटकॉइन सिटी प्लान हो गई है। आपको एल सल्वाडोर की लोकेशन एक बार देख लेनी है और बस ये है जो है इतना ही जो है current affair point of view से इंपॉर्टेंट है बच्चे, इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। बस आपको पता होना चाहिए वर्ल्ड फर्स्ट बिटकॉइन सिटी कहाँ पे प्लान करी जा रही है, एल सल्वाडोर में बच्चे प्लान करी जा रही है। एल सल्वाडोर की लोकेशन एक बार देख लेना, ठीक है। चलो बिटकॉइन टेक्नोलॉजी पे बात कर रहे हैं। हाँ जी, बजट में अनाउंस करा गया था कि बिट, अच्छा ये पुरानी वो दिखा दी है, अभी बजट में रिसेंट जो बजट है उसमें अनाउंस करा गया है कि बिटकॉइन को लीगल टेंडर बनाएंगे धीरे धीरे, लेकिन बिटकॉइन पे जो ट्रेड करेगा उस पे जो मतलब कुछ ऐसा सिस्टम था, मैं डिटेल में उसकी मैं देखा नहीं था बिकॉज समझ में आ गया था कि ये नुकसान का सौदा है, मतलब फ़ायदा होगा तो भी टैक्स देना है, नुकसान होगा तो भी टैक्स देना है, तो इस टाइप का पूरा सिस्टम था, तो इस वजह से मैंने उसको इतना इंपॉर्टेंट बन नहीं जाता है। बस आपके लिए अभी इतना ही है। इस मंथ के करंट अफेयर में आपको दो चीज़ें करनी है, एक तो इस पीडीएफ को पढ़ना, मतलब इस वीडियो को देखना है, इस पीडीएफ को पढ़ना है, प्लस में आपको मैं एमसीक्यूज बच्चे कराने वाला हूँ, आपको एमसीक्यूज कर लेना है, बस इतना कर लोगे। एमसीक्यू मैराथन कराऊंगा, लाइव मैराथन कराऊंगा, आपकी जिंदगी के मजे हो जाएंगे, बात की गारंटी है। लाइव मैराथन चलेगी और ये मतलब देखो इसमें ऐसा नहीं कि बिल्कुल एक एक चीज कवर होगी, ऑब्वियसली मुझे आपको लिमिटेड कंटेंट देना, कंटेंट तो बहुत सारा है, मुझे आपको लिमिटेड कंटेंट देना है, ठीक है, तो उसलिए मैं एफर्ट कर रहा हूं मैं, वरना तो आप देखोगे जैसे अभी मतलब देखो 164 पेजेस जरूर है, बट आप देख रहे हो एक मतलब न्यूज़ कितनी निकल गई, न्यूज़ तो 35-40 से निकल कर आएगी, पेजेस बेसिक इतने ज़्यादा हो, राइट है, और मैं उसमें कितनी ज़्यादा और एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। तो मेरा जो इसमें ओवरऑल एम है कि आपका एक मतलब जो क्रक्स बोलते हैं ना वो निकाल सकूं मैं, ठीक है। बाकी बता तो करंट अफेयर में पता नहीं कितना कितना सकता हूं, याद कितना रहे उस पर सारी बात है। तो आपको ये कर लेना है, प्लस में एमसीक्यू कर लेने हैं, बस मामला अपना ओपीएस से ज्यादा आपको करने की जरूरत नहीं है, बस इतना ही कर लेना है, ठीक है भाई। चलो तो इसकी पीडीएफ मैं शेयर कर दूंगा learn with Sumit sir Telegram में, या फिर current affair with Sumit sir Telegram में, दोनों में शेयर कर दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर लेना, जिंदगी की मौज ले लेना, और किसी चीज की नीड नहीं है, बस खाओ पियो मौज मारो, ठीक है। सब्सक्राइब कर देना जिसने सब्सक्राइब ना करा हो। जय हिंद, जय भारत।